Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में आप लोग पढ़ने वाले हो Class 9 की मैथ्स की बुक से चैप्टर फर्स्ट जो कि है NumberSystem के ऊपर, और इसमें आज हम लोग कर रहे हैं एक्सरसाइज 1.3 का सेकंड पार्ट। तो चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो FriendsPreparation, साथ के साथ ये सेकंड चैनल mrkrishnashah मेरे नाम से, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। अगर आपका कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो, नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आप चाहते हो पर्सनली मुझसे कनेक्ट होना तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मेरी आईडी ये रही। ठीक है, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। तो question नंबर 5 आपके सामने ये है स्क्रीन पर, जिसे आप देख सकते हैं। ये है question नंबर 5, जिसमें आपसे बोला जा रहा है what can be the maximum number of the digit can be repeated block of digit in the decimal expansion of 1 by 17. Perform the division to check your answer. आपके पास एक नंबर गिवन है 1 बाई 17 और आपसे ये बोला जा रहा है कि इसमें नंबर ऑफ ब्लॉक बताने हैं कि कितने नंबर ऑफ डिजिट की ब्लॉक बनेगा जब ये जो वैल्यू है ये रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको जब 1.3 एक्सरसाइज स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था जितने भी Decimal Expansion होते हैं, यानी कि आप ये कह सकते हो जो डेसिमल नंबर का जो एक्सपेंशन होगा वो दो तरह की का हो सकते हैं। फर्स्ट टाइप ये कह सकते हो कि भाई एक टाइम के बाद टर्मिनेट हो जाए, यानी कि डेसिमल के 4 डिजिट के बाद, 3 डिजिट के बाद, 2 डिजिट के बाद, यानी कि पर्टिकुलर सर्टेन डिजिट के बाद डिवीजन कंप्लीट हो जाएगा और भी आप कह सकते हो रिमाइंडर 0 हो जाएगा। ठीक है, अच्छा दूसरी कंडीशन ये होती है कि जो आपके पास जो नंबर है जिसे आप डिवाइड कर रहे हो, जैसे 1/3 है, 1/3 को अगर आप 1/3 में अगर आप थ्री, थ्री से 1 को डिवाइड करो तो डिवाइड करते रहो, आपके पास ये टर्मिनेट नहीं होगा। 3 3 3 3 3 3 3 3 ये रिपीट होता चला जाएगा, यानी कि ये किस नेचर का हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग नेचर का हो गया। तो आपके लिए दो Decimal Expansion आप समझ चुके होंगे कि फर्स्ट टाइप ये होता है जब आपके पास रिपीटेशन ब्लॉक हो जाती है, एक टाइम के बाद रिमाइंडर जीरो आ जाता है। सेकंड ये होता है कि रिमाइंडर जीरो आता ही नहीं, आप डिवाइड करते रहिए लास्ट तक ये नॉन टर्मिनेट हो पाता है, यानी फर्स्ट वाला टर्मिनेट हो गया, सेकंड वाला टर्मिनेट नहीं हुआ। इस क्वेश्चन पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है कि आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट बतानी है कि जिसके बाद 1/17 जो नंबर है आपके पास है, ये जो वैल्यू है आपके पास है, कि ये वैल्यू आपके पास रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगी। यानी कि जिससे आपने डिवाइड करना स्टार्ट किया था लास्ट में जाके सेम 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 वही आना स्टार्ट हो गया, यानी कि ये नॉन टर्मिनेटिंग तो है लेकिन आपको ये बताना है रिपीट कब हो रहा है। तो बेटर ये है कि हम 1/17 को डिवाइड कर लेते हैं। तो, तो इसके लिए हमें करना होगा, सबसे पहले आप लिखोगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन के बाद जो question नंबर जो भी है वो लिख लोगे। अब नंबर आपके पास क्या है, 1/17 है, तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको कि इस क्वेश्चन के अंदर हमें 1 को 17 से डिवाइड करना है। तो 17 से डिवाइड करने के लिए मैं 17 बाहर लिख लेता हूं और 1 अंदर लिख लेता हूं, ठीक है, इस तरीके से। अब अगर आप ध्यान से देखो तो 17 के टेबल से 1 को डिवाइड नहीं कर सकते, 0 लगा लिया।
ठीक है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ, अगेन डेसिमल लगा करके एक जीरो यहाँ लगा लेता हूँ, यानी कि अब ये वन को मैंने टेन में कन्वर्ट कर दिया है। अभी भी ये डिवाइड नहीं हो पा रहा है, तो मुझे क्या करना होगा, एक जीरो यहाँ लगाना होगा, ठीक है, ताकि मैं एक जीरो और ऐड कर सकूँ। तो अब ये हंड्रेड हो गया, ठीक है। अच्छा, अब कर सकते हैं सेवनटीन के टेबल से। तो सेवनटीन के टेबल से अगर आप इसे करोगे तो सेवनटीन फाइव जो जो होता है हमारे पास एटी फाइव होता है, यानी कि हम इसे स्टार्ट कर सकते हैं अब इसे डिवाइड करना। तो हमारे पास जो रिमाइंडर आ जाएगा वो फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है, यानी कि अभी तक ये टर्मिनेट नहीं हुआ। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट क्या करेंगे भाई, अगेन एक जीरो और लगा लेते हैं क्योंकि डेसिमल ऑलरेडी लगा चुके हैं, आप इसके पीछे जीरो लगा के इसे सॉल्व कर सकते हो। अच्छा, अब 150 होने का मतलब है कि 5 टाइम्स तो 17 फाइव जा आपके पास 85 था, तो फर्दर आगे आप बढ़ोगे इसे तो 17 एट जा करके देख लेते हैं, तो 17 एट जा आपके पास होता है 136 होता है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ 136, ठीक है। तो अब इसे भी यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इसे माइनस कर लेता हूँ। तो जब माइनस करोगे तो आपके पास जो रिजल्ट आ जाएगा कुछ इस टाइप से 14 आ गया आपके पास। जब आपके पास ये 14 आ गया तो आप क्या करोगे, एक जीरो और ऐड कर लोगे, ठीक है, एक जीरो और ऐड कर लिया, अब ये 140 हो गया। 140 का मतलब ये है कि आप दोबारा से एट, सेवनटीन एट जा इसे डिवाइड कर सकते हो, जो आपके पास क्या है 136 कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में देखोगे तो रिमाइंडर आपके पास क्या आ गया, 4 आ गया, ठीक है। तो स्टूडेंट देखो यहाँ स्पेस नहीं है इसलिए मैं इसे यहाँ शिफ्ट कर रहा हूँ। तो अब आपके पास रिमाइंडर क्या आ गया, 4 आ गया आपके पास रिमाइंडर, ठीक है। जब आपने ऊपर इधर सॉल्व किया था तो रिमाइंडर आपके पास 4 आ गया। अच्छा, अब फर्दर क्या करेंगे, 17 के टेबल से 4 तो डिवाइड नहीं हो पाएगा, तो मैं एक जीरो और ऐड कर लेता हूँ यहाँ, ठीक है। जैसे आप एक जीरो ऐड किया तो ये 40 हो गया। तो 17 के टेबल में 17 टू जा जो होता है वो आपके पास 34 होता है, तो यहाँ मैं 2 लगा लेता हूँ और यहाँ 34 मैंने लिख लिया। उसके बाद नेक्स्ट आप देखोगे तो ये आपके पास ये 6 आ गया, तो अगेन मैं यहाँ जीरो लगा लूंगा। अब 17 के टेबल को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो 17 टू जा 34 था, अब 17 थ्री जा कर लेते हैं, जो आपके पास 51 आ जाएगा, ठीक है। तो जब इसे सॉल्व करोगे आपके पास ये 9 आ गया, ठीक है। जब ये 9 आ गया आपके पास, यानी कि अभी आपको डिवीजन जब तक करना है जब तक ये जो टर्म स्टार्टिंग इनिशियल टर्म है वो ना आ जाए। तो ये 9 आ गया, आप कहोगे सर ये 90 हो गया। जब ये 90 हो गया आपके पास तो अगेन आप 5 टाइम्स में 85 कर सकते हो, तो ये 5 टाइम्स में क्या हुआ, 85 हो गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट करोगे तो आपके पास ये 5 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ स्पेस नहीं है इसलिए मैं थोड़ा और आगे आगे शिफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये 5 आ गया आपके पास, तो ये 5 किस में कन्वर्ट हो जाएगा, 50 में कन्वर्ट हो जाएगा आपके पास, ठीक है, क्योंकि एक जीरो आपने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया। इस 5 में मैंने क्या किया, एक जीरो लगा दिया, वो यहीं लिख दिया मैंने। अच्छा, अब देखो जो 5 तक आप लोग कर चुके हो, नेक्स्ट यहाँ 5 के बाद नेक्स्ट आप क्या करेंगे, 50 लाना है हमें, तो 17 के टेबल में 17 थ्री जा तो 51 होता है, यानी कि मैं ये कहूँ कि 17 टू जा अगर मैं करूं तो हमारे पास जो रिजल्ट आ जाएगा 17 टू जा, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो 34, ठीक है, तो आप ये माइनस करोगे तो आपके पास ये 16 आ जाएगा। अब 16 आने का मतलब है कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, वन जीरो दोबारा ऐड कर लोगे। ठीक है, तो ये देखो, तो 17 एट जा हमारे पास 136 था। ठीक है, तो ये थोड़ा कम लग रहा है, तो 17 नाइन जा करके देखते हैं कितना आता है। तो 17 नाइन जा हमारे पास 1, ये स्पेस नहीं है यहाँ पे, मैं इसलिए इसे यहाँ लिख रहा हूँ। 17 नाइन जा आप बोल सकते हो कि 17 नाइन जा वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री हो गया आपके पास। ठीक है, तो 153 से करोगे तो आपके पास ये 7 आ जाएगा। नेक्स्ट अगेन जीरो ऐड करोगे, अब उसके बाद फिर से 17 से अभी डिवीजन और भी कंटिन्यू करते रहना है हमें। तो 17 फोर जो आपके पास 68 होता है, तो मैं यहाँ 17 फोर जा इसे कर लेता हूँ। ठीक है, जो मेरे पास ये 2 आ जाएगा। जब ये 2 आ गया तो उसके बाद फिर एक बार और जीरो ऐड कर लेते हैं भाई यहाँ पे। ठीक है, तो जब जीरो ऐड करोगे तो कहोगे सर 17 वन जा इसे हम लोग कर सकते हैं। तो 17 वन जा हमारे पास 17, यानी कि रिमाइंडर हमारे पास क्या आ गया, 3 आ गया। अच्छा, अब यहाँ पे ये हो गया तो मैं आगे और शिफ्ट करता हूँ इस 3 को। तो 3 को मैं क्या कर लिख सकता हूँ, 30 लिख सकता हूँ। देखो ये जो 3 था हमारे पास, इस 3 को मैंने क्या किया यहाँ पे 0 और लगा लिया, तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, 30 में कन्वर्ट हो गया आपके पास। ठीक है, तो ये, ये आपके पास 30 हो गया। अब 30 होने का मतलब ये है कि 17 टू जा तो आप कर नहीं सकते हो, तो 17 वन जा ही सही हमें काम चलाना पड़ेगा। और ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 13 हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे क्या करूँगा, 13 लिख लूंगा। तो ये 17 वन जाए, तो यहाँ पे जो 9 के बाद 1 4 1 है, यहाँ पे एक बार और 1 ऐड और कर लेते हैं। ठीक है, तो अब आपके पास अगर ध्यान से देखो तो 1 3 हो गया, एक जीरो और ऐड करोगे तो 130 हो गया। 130 का मतलब ये हुआ कि नेक्स्ट टाइम जो अब आपने जो, जो अब, अब जो थर्टीन के टेबल से अगर आगे फर्दर करोगे, अब ये कह सकते हो कि 17 सेवन जा 119 जो हमारे पास आता है वो रिजल्ट यूज कर लेंगे, 17 सेवन जा। अच्छा, जो 7 से आप डिवाइड कर रहे हो तो 7 आपको यहाँ पे मेंशन भी करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया सेवन यहाँ पे। तो अब इसे माइनस करके देख लेते हैं क्या रिजल्ट आता है। 1 आ गया यहाँ से और इधर से भी 1, यानी कि 11 आपके पास ये आ गया। अच्छा, अब ये जो 11 आपके पास आया है तो ये 11 भी 17 से डिवाइड नहीं होगा, एक जीरो और ऐड करना पड़ेगा। तो जो आपके पास 110 हो गया। अब ये 110 का मतलब ये हुआ, आप यूज कर सकते हो 17 सिक्स जा यूज कर सकते हो, 102 यूज कर सकते हो, जो आपके पास 8 आ जाएगा। अच्छा, 17 सिक्स जा यूज किया तो हमें 6 यहाँ पे भी मेंशन करना होगा, 7 के बाद यहाँ 6 और हमें मेंशन करना होगा। अच्छा, उसके बाद जो यहाँ पर आपके पास 8 है, इसे एक जीरो और ऐड कर लोगे तो 17 फाइव जा तो भी 85 होता है, मतलब 17 फाइव जा तो नहीं ले पाएंगे। हाँ, 17 फोर जा ले सकते हैं जो कि 68 होता है आपके पास। तो ये मैंने यहाँ ले लिया, जो आपके पास ये 2 आ जाएगा और इधर आप एक बोरो कर चुके होगे, यानी कि वन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, सेवनटीन फोर जा यूज किया हम लोगों ने, तो अब हम क्या करेंगे, तो सेवनटीन फोर जा जो यूज किया है फोर यहाँ मेंशन कर देंगे, सिक्स के बाद यहाँ पे मैंने फोर मेंशन कर दिया, ठीक है। तो फोर मेंशन करने के बाद आपके पास जो रिजल्ट है यहाँ पे रिमाइंडर वो ट्वेल्व आ गया। अच्छा, अभी फर्दर और डिवाइड करना है बेस से, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करता हूँ मैं एक जीरो और लगा लेता हूँ, यानी कि ये वन ट्वेंटी हो जाएगा। जब ये वन ट्वेंटी हो गया तो आप ये कह सकते हो सेवनटीन सेवन जा कितना होता है, वन हंड्रेड नाइनटीन होता है, ठीक है। तो वन हंड्रेड नाइनटीन का मतलब ये हो गया रिमाइंडर आपके पास वन आ गया। तो ये मैंने सेवनटीन सेवन जा यूज किया था, तो सेवन यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ कि ये फोर के बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेवन यहाँ लिख देता हूँ भाई, ठीक है। ये फोर है उसके बाद सेवन है। अच्छा, अब देखो आपके पास क्या हुआ कि वन आ गया, तो वन जीरो मैं लूंगा एक बार, ठीक है। तो फिर भी डिवाइड नहीं हो रहा, जीरो लिया डिवाइड नहीं हो रहा। जब डिवाइड नहीं हो रहा तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ एक और जीरो ऐड करना पड़ेगा, यानी कि सेवन के बाद एक जीरो और लगाना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद भी अगर ध्यान से देखो तो नेक्स्ट एक जीरो और लगाना पड़ेगा। तो ये जो हंड्रेड है, हंड्रेड क्या आ गया, ये वही टर्म है जिससे आपने डिवीजन करना स्टार्ट किया था। देखो ये रहा, डिवीजन करना स्टार्ट किया तो वही टर्म है हंड्रेड, और उसके बाद सेम यही प्रोसीजर स्टार्ट होगा कि आप जी फिर फाइव करोगे, फिर एट से करोगे, फिर एट से करोगे, टू से करोगे, फिर फाइव थ्री फाइव टू, मतलब ये आप ये सारी डिजिट को आप रिपीट करोगे। कहां से, इस जीरो से लेकर के इस सेवन तक आप क्या करोगे, रिपीट करते रहोगे। यानी कि अगर मैं कहूं कि भाई अगर आपने इस पूरे को डिवाइड किया, वन बाय सेवनटीन को आपने डिवाइड किया, तो आपके पास जो रिजल्ट है जीरो पॉइंट जीरो, पूरा नोट कर लेते हैं भाई, तो ये आपके पास zero point zero five double eight two three five, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ five double eight two three five, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट आपके पास क्या है, टू थ्री फाइव के बाद क्या है, टू नाइन फोर, तो ठीक है भाई ये टू नाइन फोर भी लिख लेते हैं, टू नाइन फोर, ठीक है। टू नाइन फोर के बाद नेक्स्ट आपके पास टू नाइन फोर के बाद one one seven six four seven, ठीक है। तो ये आपके पास one one seven six four seven, six four seven आपके पास, यानी कि जब आपने इसे डिवाइड किया सिक्सटीन डिजिट तक, अगर ये पूरा काउंट करोगे तो आपके पास क्या आ रहा है, ये सिक्सटीन डिजिट है आपके पास। तो सिक्सटीन डिजिट के बाद जो आपने हंड्रेड से डिवीजन करना स्टार्ट किया था स्टार्टिंग में, वो सेम चीज क्या आ रही है, अगेन हंड्रेड आ रहा है, यानी कि रिपीट हो रहा है। तो आप ये कह सकते हो फाइनली जिस क्वेश्चन में पूछा गया था आ, कि आफ्टर how many digit के बाद ये रिपीट होना स्टार्ट करेगा होगा, तो आप ये कह सकते हो कि after sixteen digit it will repeat, ठीक है। तो फाइनली आंसर यहां पे लिख देता हूं मैं आपका कि after sixteen digit digits it will repeat, ठीक है। ये दोबारा से रिपीट होना स्टार्ट कर देगा। हाँ, डिवीजन थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा प्रोसेस ले रहा है, तो इसलिए आपको अच्छे से नीट एंड क्लीन यह काम करना है, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद हम हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है।
अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा जा, जा रहा है कि look at the several several example of rational number in form of p by q where q is not equal to zero. यानी कि आपको क्या करना है, कुछ एग्जाम्पल लेने हैं और वो जो एग्जाम्पल होंगे वो p by Q की फॉर्म में होने चाहिए, यानी कि रैशनल नंबर होना चाहिए। और ये इंश्योर करना है कि जो q की वैल्यू वो जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि रैशनल नंबर की ये कंडीशन होती है। और आगे आपसे बोला जा रहा है कि P and Q are the integer, कोई भी इंटीजर हो, हो सकता है विद नो कॉमन फैक्टर। अच्छा, इसके अंदर एक बात और ध्यान में रखनी है, जो P और Q जो डिजिट आप कुछ भी डिजिट लोगे, ये ये दोनों क्या होने चाहिए, इन दोनों के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं आना चाहिए अदर देन वन। यानी कि आपको ऐसे नंबर ले लो, प्राइम नंबर ले लो, दोनों के बीच में कुछ कॉमन होता ही नहीं है, ठीक है। तो प्राइम डिजिट भी ले सकते हो, कुछ इस तरह के नंबर लेने आपको जो ऊपर वाले नंबर यानी कि न्यूमिनेटर और नीचे वाला नंबर जो डिजिट आपके डिनोमिनेटर, इनके बीच में कॉमन नहीं आना चाहिए। और हैविंग टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। अच्छा, उसके बाद आपको ये भी इंश्योर करना है जो आपका एग्जाम्पल हो वो कैसा होना चाहिए कि वो टर्मिनेट हो जाए, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग नेचर का नहीं होना चाहिए। यानी कि वन एंड थ्री की, वन बाई थ्री की अगर बात करूं, ये किस टाइप का है, नॉन टर्मिनेटिंग है, यानी कि आप डिवाइड करते रहो आपके पास रिजल्ट आता चला जाएगा, आता चला जाएगा, आता चला जाएगा। या फिर मैं एक बात करूं वन बाई सिक्स की बात करूं तो वन बाई सिक्स भी इसी टाइप का है कि आप इसे डिवाइड करते रहिए। तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जो कि नॉन टर्मिनेटिंग एग्जाम्पल है, बट हमें कैसा एग्जाम्पल लेना है, टर्मिनेट हो जाए। और उसके बाद आपसे बोला जा रहा है can you guess what property Q must satisfy, कि कौन सी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रही है। क्यू का मतलब ये है नीचे वाले डिजिट, यानी कि डिनोमिनेटर की बात की जा रही है, इसकी बात की जा रही है कि भी ये क्यू जो है कौन सी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रही है, आपको ये भी बताना है। तो सबसे पहले एग्जाम्पल की बात है तो कोई भी एग्जाम्पल आप ले सकते हो। सबसे पहले आप लिखोगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन के बाद जो भी क्वेश्चन है क्वेश्चन का नंबर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, मैं कुछ एग्जाम्पल लेता हूँ। एग्जाम्पल कुछ ऐसा लेना है जो कि ऊपर और नीचे कॉमन नहीं होना चाहिए। जैसे वन एंड थ्री की अगर मैं बात करूं तो ये दोनों क्या है, कॉमन तो कॉमन तो नहीं है इनके बीच में, बट ये टर्मिनेट नहीं हो सकता, यानी कि ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग नेचर का है, तो इसे तो मैं ले नहीं सकता। अगर सपोज करो फर्स्ट एग्जाम्पल मैं वन बाई टू लेता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे पी की वैल्यू हमारे पास वन है, क्यू की वैल्यू आप कह सकते हो टू है। अच्छा, इनके बीच में कॉमन कुछ भी नहीं है, ठीक है। और अगर आप डिवाइड करने की बात करें तो ये डिवाइड अगर करने जाओगे, इसे डेसिमल लगाया, जीरो लिया, तो आप ये कह सकते हो कि भाई ये कंप्लीट डिवाइड हो गया हमारे पास, यानी कि 0.5 इसका आंसर आ गया। अच्छा, नेक्स्ट एक और एग्जांपल ले लेते हैं, वन बाई फोर अगर सपोज मैं लेता हूँ एग्जाम्पल, तो वन और फोर की अगर बात करें, वन एंड फोर, तो यहाँ पे पी की वैल्यू पी की वैल्यू हमारे पास वन हो गया, क्यू की वैल्यू हमारे पास फोर हो गया, वन तो इन दोनों के बीच भी कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है, क्योंकि वन को छोड़ के बोला गया था, तो वन और फोर के बीच में भी कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है। अगर मैं इसे डिवाइड करूं, यानी कि इस वन को फोर से डिवाइड करूं मैं, तो ये डिवाइड हो जाएगा। जैसे ये डेसिमल लगाया, जीरो लगाया, और उसके बाद ये डेसिमल और ये जीरो आ गया, तो यानी कि टू टाइम्स आप कह सकते हो एट हो गया, और उसके बाद आपके पास रिमाइंडर टू आ गया, फिर जीरो लगा लोगे, तो आप ये कह सकते हो कि भाई फोर फाइव आपके पास ट्वेंटी, यानी कहने का मतलब ये टर्मिनेट हो गया, आपके पास एक रिजल्ट आ गया zero point टू फाइव आपके पास एक रिजल्ट आ गया। यानी कि ये दोनों कैसे एग्जाम्पल है जो टर्मिनेट हो जा रहे हैं। अच्छा, तो यानी कि एग्जाम्पल तो बिल्कुल करेक्ट ले लिया हमने। अगर वन बाई थ्री लेता मैं तो टर्मिनेट नहीं होता, वन बाई सिक्स लेता तो ये भी कैसे हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नेचर के हैं, जो टर्मिनेट नहीं होंगे, यानी कि आप डिवाइड करते रहिए रिमाइंडर जीरो नहीं आएगा। बट इन दोनों में क्या हुआ, एक सर्टन टाइम के बाद, जैसे ये वन डिजिट के बाद टर्मिनेट हो गया, ये आप देखोगे डेसिमल के बाद टू डिजिट के बाद ये टर्मिनेट हो गया, यानी रिमाइंडर जीरो हमारा आ गया। अच्छा, अब हमें यह भी बताना है कि इस क्वेश्चन के अंदर ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी नीचे यूज हो रही है। तो जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे जो क्यू की वैल्यू है आपके पास है, फर्स्ट वाले एग्जाम्पल में जो क्यू की वैल्यू है, ठीक है, तो वो अगर आप ध्यान से देखोगे आपके पास टू है। मैं यहाँ लिख लेता हूँ, जो फर्स्ट एग्जाम्पल था हमारे पास क्यू की वैल्यू हमारे पास टू था। सेकंड एग्जाम्पल में मैंने क्यू की वैल्यू क्या लिया था, फोर लिया था। अच्छा, अगर इन दोनों का प्राइम फैक्टराइज करूं मैं इसे, तो आप ये कहोगे सर ये टू मल्टीप्लाई बाय वन, या फिर फर्दर कह सकते हो टू पावर वन आ गया आपके पास। अच्छा, इसे लिखूं तो इसे लिख सकता हूं टू इंटू टू लिखूंगा, यानी कि मैं इसे क्या लिख सकता हूं, two power two power two लिख सकता हूं इसे। यानी कि आप ये कह सकते हो इसकी जो वैल्यू क्यू है, Q must have prime factors, ठीक है। या जो क्यू का मतलब ये है कि नीचे जो डिजिट होगी उसके पास, उसके कह सकते हैं उसके पास उसके पास जो, जो भी वैल्यू आप लेके चलोगे उसके पास कोई ना कोई फैक्टर जरूर आना चाहिए। और ये जो फैक्टर कैसे होंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन आप कर सको। तो आप ये लिख सकते हो Q must have prime factors. ये कुछ कंडीशन आपके सामने बन के आ रही है, चाहे वन बाई टू की बात कर लो, वन बाई फोर की बात कर लो, ये मैंने बहुत सिंपल एग्जांपल लिए, आप कुछ और भी ले सकते हो जिसके बीच में कॉमन नहीं आते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ले सकते हो, आप ले सकते हो कि भाई फोर बाई फाइव ले लिया आपने, सेवन बाई एट ले लिया आपने, यानी कि आपको एग्जाम्पल ऐसे लेने हैं जो कि लास्ट में टर्मिनेट हो जाए, यानी कहने का मतलब वो डिवाइड हो जाए कंप्लीट डेसिमल के बाद, ठीक है, ये इंश्योर करना है। तो आप ये कह सकते हो कि भाई इसमें जो कंडीशन ये हो रही है, जो क्यू है यानी कि जो डिनोमिनेटर जो है, क्यू की बात करें कि इसके मस्ट होने चाहिए कि इसकी जो प्राइम फैक्टर बन सके, ठीक है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, क्वेश्चन नंबर सिक्स को। चलो अब देख लेते हैं नेक्स्ट आपके लिए क्वेश्चन नंबर सेवन है जो आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे बोला जा रहा है कि write the three numbers whose decimal expansion are non terminating non recurring. यानी कि आपको ऐसे एग्जांपल लेने हैं इस क्वेश्चन के अंदर कि वो नॉन टर्मिनेटिंग नेचर का होना चाहिए। और इसके साथ साथ आपको एक बात और ध्यान में रखनी है नेक्स्ट, नॉन रिकरिंग, यानी कि जो डिजिट है वो रिपीट नहीं होने चाहिए। जैसे अगर सपोज कर लो मैं वन बाई थ्री अगर इसका आंसर लेके चलूं, ठीक है, समझाने के लिए बता रहा हूं कि ये नॉन टर्मिनेटिंग तो है, बट अगर आपके रिजल्ट देखोगे तो ये point three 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 three, यानी कि ये री अकर हो रहा है, जो थ्री जो डिजिट है ये बार बार रिपीट हो रहा है। तो आपको ऐसे लेना है जो बार बार सेम रिजल्ट ना आए, डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट आने चाहिए, ठीक है। आ, इसी तरह अगर वन बाई सिक्स की बात करूं तो यहाँ आपके पास जो रिजल्ट आता है तो ये zero point तो इसका भी कुछ इसी टाइप से आ जाता है आपके पास कि three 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 three. तो यानी कि अगर इस क्वेश्चन का अगर मुझे आंसर लिखना है यानी सोल्यूशन लिखना है तो मैं ऐसा नंबर लूंगा जो कि डेसिमल के बाद यानी कि एक तो डिवाइड कंप्लीट नहीं होगा और दूसरी चीज हमें ये ध्यान में रखनी है कि रिपीट ना होना चाहिए। यानी कि जितने भी इरेशनल नंबर होते हैं, ऑल द इरेशनल नंबर, जितने भी इरेशनल नंबर हैं वे सारे के सारे, वो सारे के सारे क्या हो सकते हैं, आप कह सकते हो कि भी वो सारे के सारे जो उनके जो आंसर आप डिवाइड करने जाओ तो नॉन टर्मिनेटिंग नेचर के होते हैं और नॉन रिकरिंग होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे पाई है, आप लोग पाई की अगर बात करो कि जो वैल्यू होती है वो भी किसी टाइप की होती है, या फिर कुछ और बात को इरेशनल नंबर की बात करूं यानी कि रूट टू अगर मैं ले लेता हूं, या फिर मैं कहूं कि रूट थ्री मैं ले लूं, या फिर कुछ और भी जो कि परफेक्ट स्क्वायर नहीं बन रहे, इरेशनल बन के आ रहे हैं, ये सारे किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो आप ये कह सकते हो ये सारे के सारे जो एग्जाम्पल है, चाहे रूट टू की बात करूं, रूट थ्री की बात करूं या रूट सेवन की बात करूं, ये सारे के सारे जो है इरेशनल नंबर है। और ये सब के सब एग्जाम्पल किसके हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग। आप कहोगे सर रूट फोर क्यों नहीं लिया आपने? रूट फोर इसलिए नहीं लिया क्योंकि रूट फोर जो है आपके पास ये परफेक्ट स्क्वायर बना देता है, यानी कि इसे टू आप लिख सकते हो, यानी कि जब आप इसे डिवाइड करने जाओगे, आप इसे सॉल्व करने जाओगे तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाता है और ये कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, यानी कि जो ये टर्मिनेट हो जाता है, कहने का मतलब, इसलिए नहीं लिया। अगर मैं रूट नाइन लेता तो ये भी सिंप्लीफाई हो जाते हैं, इसलिए रूट फोर नहीं ले सकते हैं, रूट नाइन भी नहीं ले सकते, जितने भी परफेक्ट स्क्वायर वाले नंबर है वो नहीं लेना है आपको इसके अंदर। अब उसके अलावा जितने हो सारे के सारे नंबर आप ले सकते हो, जैसे मैंने रूट टू ले लिया, रूट थ्री ले लिया, रूट फाइव ले लिया, रूट सेवन ले लिया, या इसके अलावा और भी कोई नंबर आप ले सकते हो। ठीक है, थ्री एग्जाम्पल बोले गए थे आपसे, कोई भी थ्री एग्जाम्पल ले सकते हो। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल ये हो गया, सेकंड एग्जाम्पल ये हो गया और थर्ड एग्जाम्पल आपके पास ये हो गया। ठीक है, तो चलो अब मूव करते हैं फिर क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, और ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें आपसे बोला जा रहा है कि find three different irrational number between rational number five by seven and nine by eleven. जिस तरह से आपने स्टार्टिंग में जब ये एक्सरसाइज स्टार्ट हुई थी तो आपने रैशनल नंबर के बीच के जो नंबर्स हैं वो निकालना स्टार्ट किया था, आपने उसे फाइंड करना सीखा था आपने। अब इस क्वेश्चन के अंदर आपसे बोला जा रहा है कि आपके पास two different rational number given है, rational number which we can write in P by Q form where Q is not equal to zero. ठीक है, अगर भूल गया हो तो दोबारा याद दिला दे रहा हूँ कि rational number P by Q की फॉर्म में हम लिख सकते हैं, जहां पे क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। अच्छा, इन दोनों, ये दो आपके पास एग्जांपल है, एक ये फर्स्ट है और ये सेकंड, टू रैशनल नंबर आपको दे रखे हैं, इनके बीच में आपको इरेशनल नंबर फाइंड आउट करने, कितने फाइंड आउट करने, थ्री फाइंड आउट आपको करने हैं। तो हम लोग करेंगे क्या, ये जो दोनों नंबर है आपके पास जो फ्रैक्शन की फॉर्म में है यानी कि रैशनल नंबर की फॉर्म में, इसे सबसे पहले ऐसा करते हैं, इसे डेसिमल की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा ईजी हो जाए। तो फर्स्ट नंबर जो हमारे पास है क्वेश्चन नंबर एट है, लिख लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट है आपके पास वो है, एक मिनट, ये आपके पास फाइव बाई सेवन। तो सबसे पहले जो फाइव बाई सेवन है उसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो फाइव बाई सेवन का मतलब ये हुआ कि आपको आ, ये जो फाइव है इस फाइव को सेवन से आपको डिवाइड देना है, ठीक है।
जीरो लगा लेते हैं, डिवाइड नहीं हो रहा है, फिर उसके बाद डेसिमल लगा लो और उसके बाद एक जीरो लगा लो यहाँ पे। तो आप ये कह सकते हो सेवन सेवन जा, आप कह सकते हो कि सेवन की टेबल सेवन सेवन जा फोर्टी सेवन, फोर्टी नाइन हो गया आपके पास, फोर्टी नाइन यानी वन आ गया। अब जीरो हो गया, अब उसके बाद फिर से आगे फर्दर डिवाइड करो इसे, तो आपके पास ये कह सकते हो कि वन टाइम्स में सेवन हो जाएगा, ठीक है। फर्दर आप करोगे तो आपके पास थ्री आ जाएगा, फिर जीरो लगा लोगे, फिर आप कह सकते हो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो जाएगा आपके पास, ट्वेंटी एट के बाद ये टू हो गया, फिर जीरो लगा लो तो आप ये कह सकते हो टू टाइम टू टाइम्स में आपके पास ये फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। और ये फोर्टीन होने के बाद आप ये कह सकते हो सिक्स आ गया, ठीक है। सिक्स आने के बाद इसे मैं इधर सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है, फर्दर इसे मैं आगे सॉल्व कर रहा हूँ। तो जो सिक्स आ गया, अब ये क्या कर रहा हूँ मैं, अब एक जीरो और लगा दे रहा हूँ, यानी कि ये बन गया सिक्सटी बन गया आपके पास, ठीक है। तो अब जो आगे फर्दर है, अब इसे अगर सेवन से डिवाइड करें तो सेवन तो सेवन एट जो हमारे पास क्या होता है फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास फोर आ गया, फोर आने का मतलब है कि अब आपके पास ये फिर से जीरो आ गया। फर्दर इसे और आगे सॉल्व करोगे तो आप कह सकते हो कि सेवन फाइव जा थर्टी फाइव आ गया। अच्छा, अब आप ध्यान से देखो तो आपके पास ये फाइव आ गया। अब नेक्स्ट जीरो लगाओगे तो आपके पास क्या होगा फिफ्टी, यानी कि जो स्टार्टिंग में था वही चीज दोबारा आ गई। यानी कि आप ये कह सकते हो कि फाइव बाई सेवन का अगर रिजल्ट लिखूं मैं zero point seven one four two eight और ये उसके बाद फाइव और लगा लेते हैं, इसके बाद फाइव, ठीक है। ये जो डिजिट है ये बार बार रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। यानी कि इसका रिजल्ट ये आएगा। इसके बाद आगे फर्दर अगर लिखना चाहूँ तो कुछ इस टाइप से होगा zero point seven one four two eight five, फिर यही चीज़ दोबारा रिपीट होगी seven one four two eight five, ठीक है। फिर उसके बाद फिर से यही चीज़ रिपीट होती चली जाएगी, रिपीट होती चली जाएगी, बार बार ये रिपीट होगी। इसलिए मैंने यहाँ पे क्या किया, इसमें बार लगा दिया, ठीक है। तो ये तो फर्स्ट वाले को डिवाइड करके हमने सिंप्लीफाई कर लिया। उसके बाद जो नेक्स्ट है आपके पास, जो नेक्स्ट है नाइन बाई इलेवन, तो नाइन बाई इलेवन है, इसको इसको और कर लेते हैं। तो नाइन बाई इलेवन को अगर मैं सॉल्व करूं तो नाइन अंदर इलेवन आपके पास ये बाहर, डिवाइड नहीं हो रहा है, जीरो लगा दिया, डेसिमल लगा के यहाँ पे मैं जीरो लगा लेता हूँ। अब नाइन इलेवन के टाइम, इलेवन के टेबल से अगर डिवाइड करो नाइन्टी तो डिवाइड नहीं हो पाएगा, पर एट टाइम्स में आपके पास क्या होगा एटी एट आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये एटी एट हो गया, यानी कि आप इसे माइनस करोगे तो आपके पास टू आ गया और ये जीरो, ठीक है। अब वन टाइम्स में आपके पास, वन टाइम्स में आपके पास ये हो जाएगा, वन टाइम्स में आप कह सकते हो इलेवन हो गया, उसके बाद अगेन नाइन्टी आ गया आपके पास, नाइन हो जाएगा, ये जीरो आप लोगे तो ये नाइन्टी हो जाएगा। यानी कि जो नाइन्टी से आपने स्टार्ट किया था, यहाँ पे नाइन्टी से स्टार्ट किया था, वही नाइन्टी दोबारा से ये रिपीट हो रहा है। देखो ये नाइन्टी ये रहा यहाँ पे, उसके बाद दोबारा ये नाइन्टी फिर से आ गया, ठीक है। तो यानी कि आप ये कहोगे कि इस वाले उसमें अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन के अंदर, तो यानी कि ये जो नाइन बाई इलेवन है आपके पास, इसका जो रिजल्ट है फर्दर मैं बोलूँ तो यानी कि 0.81, ठीक है। उसके बाद अगर फर्दर लिखना चाहूँ, दोबारा लिखना चाहूँ तो ये 0.81, फिर उसके बाद 0.81, फिर 0.81, यानी 81 जो है ये बार बार रिपीट होता चला जाएगा आपके पास, ठीक है। ये हो गया। अच्छा, अब हमारे पास दोनों के रिजल्ट आ गए, नाइन बाई इलेवन का भी आ गया, और इसके अलावा जो फर्स्ट हमने सॉल्व किया था उन दोनों का रिजल्ट अगर मैं लिखूं कि भाई फाइव बाई सेवन का रिजल्ट जो हमारे पास है, एक मिनट देख लेते हैं। फाइव बाई सेवन का रिजल्ट जो कि हमारे पास एक बड़ा सा रिजल्ट आया था फाइव बाई सेवन का, seven one four two eight five, ठीक है, seven one four zero point seven one four two eight five, ठीक है। और नाइन बाई इलेवन का हमारे पास ये आया है जीरो पॉइंट एट वन। अब इनके बीच में हमें थ्री, कोई भी थ्री हमारे इरेशनल नंबर आपको बताने हैं, तो आप ये बोल सकते हो जैसे ये seven one four two eight five और इसके बीच में तो आप लिख सकते हो जैसे फर्स्ट नंबर, यानी कि फर्स्ट नंबर लिखना चाहूँ यानी कि नंबर वन, या फिर आप कह सकते हो फर्स्ट इरेशनल नंबर, ये हो गया। नंबर वन लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ zero point seven one four है ना, फोर की जगह मैंने इसे फाइव कर दिया, ठीक है, इसके बीच में आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट जो अगर लिखना चाहूँ, सेकंड लिखना चाहूँ, यानी कि नंबर टू लिखना चाहूँ, नंबर टू, तो आप ये कह सकते हो जीरो पॉइंट सेवन वन फाइव की जगह सिक्स कर लो, कुछ और डिजिट कर लो। इसी तरह नेक्स्ट लिखना चाहो तो नेक्स्ट क्या होगा कि भी नंबर थ्री अगर लिखना चाहो तो जीरो पॉइंट सेवन वन सेवन लिख लो। यानी कि ये सारे के सारे जो नंबर है इन दोनों के बीच में, ये तीनों के तीनों जो नंबर है इन दोनों लिमिट के बीच में आएगा। यानी कि आप ये कह सकते हो अगर मैं ये नंबर लाइन ड्रॉ करूं, ये जीरो है, पॉइंट सेवन अगर आपके पास यहाँ है और ये पॉइंट एट आपके पास यहाँ है, ठीक है, तो इनके बीच में ही ये नंबर, ये तीनों नंबर इनके बीच में ही आएंगे, ठीक है, यही आपको बताना था। तो ऐसे तो बहुत सारे आप बना, बना सकते हो, कोई भी तीन बना के आप इसका आंसर लिख सकते हो। थ्री पूछे गए तो तीन के तीन आपने कोई भी बता देने हैं। अच्छा, इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट के बाद लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, फिर हमारी जो एक्सरसाइज है वन पॉइंट थ्री ये कंप्लीट हो जाएगी, जिसमें आपसे क्वेश्चन बोला जा रहा है classify the following number as rational और इरेशनल, यानी कि आपको ये वेरीफाई करना है, ये जो क्वेश्चन आपको दे रखा है इसको चेक करके बताओ कि ये रैशनल की कैटेगरी के अंदर आते हैं या फिर इरेशनल की कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो देखो पी बाई क्यू की फॉर्म में जिसे लिख सकते हैं वो तो रैशनल हो गया, पी बाई क्यू की फॉर्म में जिसे नहीं लिख पा रहे हो वो इरेशनल हो गया। ये सिंपल सा डिफरेंस था। और यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना कि क्यू की value not equal to zero होनी चाहिए। तो अगर इसके सोल्यूशन की बात करूं मैं, तो जितने भी आपके पास अंडर रूट में जो वैल्यू होती है, अंडर रूट में वैल्यू होती है, अगर उसका परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है, ठीक है, तब तो वो उसे कह सकते हो रैशनल की कैटेगरी में आ जाएगा। अब जैसे रूट थ्री, जैसे मैं क्वेश्चन नंबर नाइन का फर्स्ट पार्ट लूं, यानी कि रूट ट्वेंटी थ्री लूं मैं, रूट टू थ्री ये जो है इसे लूं, तो टू थ्री जो है ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं बना पाता, ठीक है। यानी कि आप ये कह सकते हो कि ये जो वैल्यू है आपके पास रूट टू थ्री है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग है।
और इसके साथ साथ एक फीचर और है इसके अंदर कि ये कैसा नंबर है, नॉन रीअकरिंग भी है। क्यों? क्योंकि ये अंदर परफेक्ट स्क्वायर बना ही नहीं पा रहा है। तो आप ये कह सकते हो कि बार बार इसके अंदर रिपीट रिपीटेशन भी नहीं हो रही, तो आप लिख सकते हो नॉन टर्मिनेटिंग और आप लिख सकते हो नॉन रीअकरिंग। ठीक है, तो आप ये कह सकते हो कि root two three is irrational number. ठीक है, रूट थ्री ये जो आपके टू थ्री जो आपके पास, ये क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर हो जाएगा। अच्छा, अब बात करते हैं रूट रूट टू टू फाइव की अगर बात करें, नेक्स्ट जो आपके पास सोल्यूशन लिख लेता हूं मैं, सोल्यूशन, ये आपके पास नंबर नाइन क्वेश्चन है, इसका सेकंड पार्ट। तो आपके पास जो रूट टू टू फाइव है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो रूट टू टू फाइव जो है ये फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, यानी कि इसे आप ब्रेक कर सकते हो, यानी कि आप इसे लिख सकते हो फिफ्टीन का स्क्वायर। तो अगर आप इसे सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। ठीक है, यानी कि ये कंप्लीट डिवाइड आपके पास हो गया। जब आपके पास ये कंप्लीट डिवाइड हो, हो जाता है तो यानी कि आप ये कह सकते हो कि ये जो फिफ्टीन है आपके पास, फिफ्टीन या फिर यूं कहूं कि भी ये अंडर रूट टू टू फाइव जो है, इसे आप पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो। ठीक है, जब पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो और क्यू यहाँ पे नॉट इक्वल टू जीरो जो कंडीशन है इसे भी सेटिस्फाई कर रहे हैं हम लोग, तो आप ये कह सकते हो कि जो टू टू फाइव जो रूट के अंदर है परफेक्ट स्क्वायर बन गया, तो हम लोग कह सकते हैं ये क्या हो गया हमारे पास, रैशनल नंबर हो जाएगा। तो आप ये लिख सकते हो कि root two two five is a rational number, irrational नहीं है, रैशनल है ये, ठीक है, rational number since we can write fifteen in form of p by q, क्योंकि हम इसे p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं और जहां पे q की वैल्यू नॉट इक्वल टू जीरो है। ठीक है, तो इसलिए आप इसे कह सकते हो ये रैशनल नंबर हो गया आपके पास। इसी तरह जो बाकी जो रिमेनिंग है आपके पास, यानी कि जो थर्ड थर्ड है, उसके बाद जो फोर्थ है और ये फिफ्थ फिफ्थ है, इसके अंदर आपने क्या करना है कि आपको ये जो डेसिमल में जो वैल्यू दे रखी है, तो ये देखो ये जो आपके पास है zero point three seven nine six, ये ऑलरेडी टर्मिनेट हो चुकी है। ठीक है, टर्मिनेट हो गई है, तो ये भी क्या हो जाएगा हमारे पास, रैशनल नंबर हो जाएगा। यानी कि अगर मैं इसका थर्ड पार्ट करूं, सोल्यूशन लिख लेता हूं, सोल्यूशन और क्वेश्चन नंबर नाइन का थर्ड पार्ट लिखूं, जो वैल्यू आपके पास गिवन है zero point three seven nine six, ठीक है, यानी कि रीअकरिंग तो है नहीं, zero point three seven nine six, ठीक है, ये जो नंबर आपके पास है यानी zero point three seven is terminating form in decimal number, terminating form of decimal number, जो डेसिमल नंबर है उसका आप कह सकते हो कि ये ये टर्मिनेटिंग फॉर्म है आपके पास, ठीक है, तो आप ये कह सकते हो कि ये जो नंबर है आपके पास 0.3796 इज रैशनल नंबर। ये क्या हो जाएगा आपके पास, रैशनल नंबर हो जाएगा। रैशनल नंबर होने की वजह सिंपल ये है कि आप इसे पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो उसे। ठीक है, अच्छा, उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है यानी कि सोल्यूशन अगर मैं बताऊं नेक्स्ट नाइन का अगर फोर्थ पार्ट देखें तो जिसमें आपके पास जो वैल्यू गिवन है ये वैल्यू आपके पास है, देखो seven point four seventy eight, four seventy eight यानी फोर कैसे फोर सेवेंटी एट तो नहीं रीड करना चाहिए, मैं रीड करना है इसे four seven eight, four seven eight अगर आप ध्यान से देखो तो ये रिपीट हो रहा है और डैश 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 डैश, यानी कि ये ये क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग है। तो आप लिख सकते हो इस तरह से कि भी seven point four seven eight is a non terminating non recurring, then it is a irrational number. ये क्या हो जाएगा आपके पास, इरेशनल नंबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई आप ये कह सकते हो कि इसके अंदर रिपीट हो रहा है ना बार बार डैश डैश डैश, यानी कि रिपीट होता चला जा रहा है, यानी कि ये अब ये टर्मिनेट नहीं हो पा रहा है। और उसी तरह से ये वाला जो है फिफ्थ भी है, तो यहाँ देखो one zero one zero zero फिर वन जीरो जीरो, अगर आप देखो डैश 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 डैश, यानी कि ये भी टर्मिनेट नहीं हो रहा है, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग है ये भी। ठीक है, ये भी नॉन टर्मिनेटिंग है, ये भी नॉन टर्मिनेटिंग, तो अब दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे, इरेशनल हो जाएंगे। रीजन क्या है इनके बीच में, क्योंकि ये टर्मिनेट नहीं हो पा रहे हैं, यानी कि आप डिवीजन करते जाओ आगे पास आपके पास आता चला जा रहा है। ठीक है, ये दोनों क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग होने की वजह से इरेशनल नंबर हो गया। तो आपकी ये जो एक्सरसाइज है 1.3 जो है ये अब कंप्लीट हो गई है। ठीक है, अगर कोई डाउट रह गया, कुछ नहीं क्लियर हुआ है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर पर्सनली कुछ मैसेज करना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो तो आप ये कनेक्ट हो सकते हो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो जो आपको देखनी है वो देखनी है एक्सरसाइज 1.4। ठीक है, तो अभी के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों में इसे शेयर जरूर करना। बिल्कुल एक बात और, अगर वीडियो को, को आप शेयर करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ पाएंगे, ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे होने की वजह से मैं और ज़्यादा क्लासेस आपकी कंडक्ट कर पाऊँ। ठीक है, तो अभी के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।